आज आपको बता रही हों कुछ ऐसी रेसिपीज जो हमारे डेली के खाने को भी बहुत ही स्पेशल बना देंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले बनाते हैं ब्रेड से बनने वाले गुलाब जामुन जो की बहुत ही टेस्टी बनते हैं और सबसे बड़ी बात है जटपट बन जाते हैं आपके पास जो भी ब्रेड हो चाहे ब्राउन ब्रेड हो मैदा ब्रेड हो कैसी भी ब्रेड हो उसको ले लीजे और जो उसके किनारे हैं ना इनको कट कर लीजे क्योंकि ये खाने में कड़वे लगते हैं और फिर इसको हम छोटे छोटे पीसे में तोड़ लेंगे और इसमें डालेंगे हम कंडेंस्ट मिल्क तो ये जो मैं मिल्क डाल रही हूँ इसे मैंने मीठा करके डाला है लेकिन आपना जो milk made होता है condensed milk होता है उसे डालिए या milk को थोड़ा सा मीठा करके डालिए condensed milk से ये बहुत अच्छे बनते हैं और उसके बाद हम इसका एक बिल्कुल मुलायम सा dough बनाएंगे रोटी से भी मुलायम जो होता है ना dough कुछ वैसा dough हमें बनाना है और फिर हमें बनानी है इसकी छोटी छोटी गोली जो की गुलाब जामुन की शेप की होंगी बस ध्यान ये रखिएगा कि हमारा जो dough प्रिपेर हो वो हलका सा मुलायम हो अगर आप tight dough बनाएंगे तो ये थोड़े से tight बनते हैं और जब इसकी गोली बनाए तो इसके अंदर कोई किश्मिश वगेरा रख दीजे अब हम चाशनी बनाएंगे एक कपली चीनी और एक कप पानी डाल कर इसको थोड़ा सा गाड़ा होने तक पकाएंगे और जब ये पक जाएगा तो इसे गरम ही रखेंगे क्योंकि इसमें हमें डालने हैं गुलाब जामुन तो देखे ये पक गया और जो हमने अब गुलाब जामुन बनाए थे इनको हम fry कर लेंगे बिल्कुल धीमी या मीडियम फ्लेम पर हम इनको हिलाते हुए जो है सेकेंगे और थोड़ा डार्क ब्राउन कलर तक इसको सेकेगा क्योंकि जब हम इसे चाशनी में डालते हैं तो इनका कलर लाइट हो जाता है गरमा गरम निकालके गरम चाशनी में इसको डाल देंगे और बस रेडी है हमारे गुलाब जामुन हाँ इनको 10-15 मिनट के लिए चाशनी में डूबा रहने दीजे और हाँ इनके अंदर जरूर से भरिये कोई मेवा और जो ये ब्रेट क्रम्स बनाने के लिए ये रेडी हो और अब हम बनाएंगे हल्दी राम जैसी नट क्रेकर और वो भी घर पर बहुत ही असानी से और इसके लिए हम यूज करेंगे बेसन का और यहां 10 मिनट में बन जाती हैं तो 1 बाई 4 कप लिया है बेसन और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा चावल का आटा ताकि इसमें कुर पाउडर हुआ और साथ के साथ जिंजर गालिक पेस्ट लेके मिक्स करके इसमें डालेंगे कची पीनट एक कप और इनको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसमें डालेंगे दो चमच कुकिंग ओयल फिर मिक्स करके हम इसमें एड़ करेंगे थोड़ा सा पानी और प मतलब पकाएंगे, एर फ्रायर में या ओटीजी में इस तरह से डाल दीजे, बिछा दीजे और इसको रख दीजे 180 डिग्री पे करीब 8 से 9 मिनट के लिए 8 मिनट में ये रिडी हो जाएगा तो लीजे तयार है बिलकुल मार्केट जैसी नट क्रेकर और अब बनाते हैं घर पे ही कंडेंस्ड मिल्क बहुत ही आसाम सी ये रेसिपी है जो कि हम दूद से बनाएंगे और इस दूद को हमने रख दिया गैस पर यह भी कच्चा दूद है और इसमें डाली शुगर चीनी एक कप और उसके बाद हम इसे फ्लेम ओन कर देंगे और गैस पर लगातार चलाएंगे और लगातार चलाना इसले भी जरूरी है क्योंकि दूद और चीनी के मिलने से दूद फटने कर डर रहता है लगातार चलाते रहिए और उसके बाद जब यह बॉयल हो जाए तो रुक रुक के चलाईए गाड़ा होने लगेगा कलर में हलका सा बिलकुल पीलापन आएगा और इसमें जाग बनने देखे इस तरह से शुरू हो जाएंगे अगर इसे आप मीडियम फ्लेम पे चला रहे हैं तो लगातार जो है आपको खुद खड़े होके से चलाना है दरवाइस इसे लो फ्लेम पे रखिए जब यह बिलकुल गाड़ा हो जाएगा तो इसकी फ्लेम को ओफ कर दीजे और उसके बाद हम इसे गैस पे से उतार लेंगे लेकिन ठंडा अभी हमको इसको नहीं करना है बस गैस पे से इसे उतारना है देखिए यह गाड़ा हो गया है और इसमें डालेंगे बिलकुल जरासा पिंच ओफ बेकिंग सोडा बिल्कुल ज़रा सा बेकिंग सोडा डालेंगे और उसके बाद लगातार इसको चलाएंगे ये अपने आप स्मूध होता जाएगा अगर ज़्यादा गाड़ा हो जाए तो इसमें थोड़ा सा कच्छा दूद मिला लीजे और अगर आपको पतला लगे तो दुबारा से इसको बॉइल होने के लिए रख दीजे बहुत आसान रेसिपी है इतना बढ़िया मिल्क मेट तयार होता है कि मार्केट से और घर के बने हुए में डिफरेंस करना मुश्किल हो जाता है जब हम कुकिंग ऑइल में कुछ फ्राई कर लेते हैं तो वो थोड़ा सा खराब हो जाता है जिसको हमें सही करना होता है काफी गाड़ा ये हो जाता है और ये health के लिए भी सही नहीं रहता है तो चलिए बताती हूँ कि किस तरह से इस cooking oil को हम सही कर सकते हैं तो ये करीब एक glass cooking oil है जो काफी गाड़ा हो गया है और इसे मैंने चान लिया है और अब लेंगे half cup पानी और इसमें हम mix करेंगे काफी करीब धाई बड़ा चम्मच लेंगे अच्छे तरीके से mix कर लेंगे ताकि इसमें गुठले ना रहें और इसे तेल में मिला देंगे cooking oil में जो की used cooking oil है इसे थोड़ी देर चलाईएगा तब ये mix होता है और बिल्कुल धीमी आच पर हम इसको चड़ा देंगे एक भारी तले की कड़ाई में और लगातार चलाते रहेंगे conflore के देखे गुठले पढ़ने लगते हैं और जितनी भी impurities या गंदगी तेल की होती है वो conflore सोक लेता है और आपका जो oil है ये धीरे धीरे clean होता जाएगा बस इसको लगातार धीमी आच पर चलाते रहें और देखे ये बिल्कुल transparent हो जाएगा और light हो जाएगा और सारी impurities इसमें से चली जाएगी ये एक बहुत ही अच्छा तरीका है जिससे आप अपने used cooking oil को clean कर सकते हैं तो आगे से जब आप क्या कोई भी cooking oil में आप दो तिन बार मतलब fry कर लें सामान तो उसके बाद उसे clean कर लीजे वरना हम fried जो cooking oil होता है जिसमें fry कर लेते हैं चीज़ें वो बिल्कुल भी सही नहीं होता है बिल्कुल transparent बिल्कुल बढ़िया साफ cooking oil इस तरीके से ready हो जाता है अगर हमें घर पे बनाना हो बहुत ही special lunch या डिनर तो बिल्कुल साधारण साब बना सकते हैं तरीका बताती हूँ एक तो बनाएगे बढ़िया सी चट्नी और उससे भी बढ़िया रोटी तो हम बनाएंगे नई स्टाइल की garlic चट्नी इसके लिए एक कप garlic को हमें ना कूट लेना है चीलने के बाद और इसमें मिलाने है मसाले जैसे लाल मिडच हुआ धनिया पाउडर हल्दी पाउडर और नमक और इनको अच्छे से mix कर लेंगे और इसमें थोड़ा सा हम डालेंगे पानी बिलकुल अजरासा और इनको mix करने के बाद हमने लिया पीली सरसों और जीरे को और इसे थोड़े से ओयल में हमने इस त और अब इसके साथ खाने के लिए बनाएंगे स्पेशल तंदूरी रोटी एक आटा बना लीजे जिसमें की थोड़ी सी कसूरी मेती और अजवाइन और थोड़ा सा कुकिंग ओयल मिला हुआ हो और उसकी थोड़ी सी मोटी रोटी इस तरीके से बना लीजे इन्हें तवे पे सेक लीजे और उसके बाद लीजे टोस्टर और इनको अब हम सेकेंगे टोस्टर में आपको बिल्कुल लगेगा ही नहीं कि ये घर पे बनी हुई रोटियां है कोई महमान आए तो खिलाएंगे न तो उनको भी ऐसा लगेगा कि ये आपने मार्केट से मंगाई है और इसमें और अब मैं आपको बता रही हूँ चने डाल से पनीर बनाना जो चना डाल होती है बहुत ही टेस्टी ये सबजी होती है बिल्कुल डिफरेंट सी इसके लिए मैंने डेड़ कप के करीब चना डाल ली है और इसको सोक कर लिया तीन से चार घंटे के लिए और अब मिक्सी में पीसेंगे जिंजर, ग्रीन चिलीज, गालिक और कसूरी मेथी इसमें डालेंगे और इसमें डालेंगे कुछ मसाले जैसे लाल मिर्च हुआ और धनिया पाउडर हुआ और डालेंगे दो बड़े चमच दही और इसका बारीक पेस्ट बना लेंगे पानी नहीं डालेंगे अच्छी तरीके से विलखें पॉफ्ट नहीं हो जाता और साथ के साथ हमें ग्रेवी की तयारी भी कर लेंगे जैसे भी आप ग्रेवी बनाना चाहें उस तरह की और ये देखिए बिल्कुल बढ़िया तरह से पक गया है और इसके छोटे छोटे पीसेस काटेंगे बिल्कुल सॉफ्ट पीसेस इसके होते हैं और अब हमने थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर डालके इनको अच्छी तरीके से सेक लेंगे और हाँ जिंजर गालिक पेस जरूर डालेंगे बढ़िया स्नैक ये रिडी हो जाता है ये इतना टेस्टी लगता है खाने में कि आप ऐसे ही इनको खाएंगे लेकिन अगर आप इनको थोड़ी सी ग्रेवी में जब डालेंगे न तो ये बिल्कुल एक स्पेशल अलग धंकी रेसिपी यानि की सबजी तयार हो जाएगी जरूर ट्राइ करिएगा करीब एक गिलास चावल और इसके साथ मैंने जो भी सबजीयां डालें जैसे मटर, आलू वगेरा ले लिए प्याज दो तरहे की काटी है एक तो बिल्कुल चॉप कर ली है और एक लंबी-लंबी काटी है ये है टमाटर और इसके बाद मैंने ले लिया अद्रक लहसन कटा हुआ और कुछ काजू और ये है कुछ खड़े गरम मसाले जो भी आप ख फ्राई कर लेंगे और जो हमने बड़ी-बड़ी मोटी प्याज काटी थी उसको भी फ्राई करके अलग निकाल लेंगे और अब हमने थोड़ा सा उसी ओयल में जो खड़े गरम मसाले थे बारी कटी प्याज थी अद्रक और लहसनते इनको हमें अच्छी तरह से भून लेना और उसके बाद जब हम इंतजार करेंगे कि थोड़े से जो टमाटर हैं ये गल जाएं और उसके बाद धनिया पाउडर डाला लाल मिर्च पाउडर डाल दिया और हल्दी डाल दी है और इन सबको भी अच्छी तरह से पका लेंगे टमाटर अगर अच्छी तरह से पकता है तो स्वाद अलगी आता है और अब डालेंगे इसमें वो सारी सब्जियां जो आप खाना चाहते हैं कोई भी सब्जी जो आप खाएं और चावल मिला लीजे और उसके बाद इसमें हम पानी मिलाकर हम इनको पका लेंगे हाँ इन्हें बहुत ज्यादा हमें नहीं गलाना रहता है नहीं तो चावल चिपचिपए हो जाते हैं और जब यह पक जाएं तो जो हमने काजू और प्याज फ्राइ करी थी इसके उपर से डालिए और दही के साथ सर्फ करिए बहुत ही टेस्टी है लग आप लोगों ने मुझसे कॉमेंट किया था कि जिसके पास अवन नहीं हो कैसे केक बनाए तो एक तो कढ़ाई में बन जाता है और एक बहुत ही जल्दी मतलब मुश्किल से 5 मिनट में बनने वाला केक बताती हूं जो की बनेगा अपे मेकर में तो इसको बनाने के लिए हमें जो है न मैंने गेहूं का आटा या मैदा आप कुछ भी ले लीजे ये मै लेकिंग सोडा आधा चोटा चम्मच इन सब को चान लिया ये हमारा ड्राई पार्ट है और इसको अलग करके रख देंगे और बिल्कुल इसी तरीके से हमारा जो लिक्विड पार्ट है वो बनाएंगे इसे बनाने के लिए हमें 2-3 चीज़ें केवल चाहिए जिसमें सबसे पहले चाहिए दूद जो की 3 by 4 कप लिया है और कुकिंग ओल लिया है 1 by 4 कप इसमें डालेंगे दही 1 by 4 कप कोई मिल्कमेड वगेरा नहीं डालना है इसमें बस इसे मिक्स करिए और दोनों चीज़ों को आपस में मिला के बस अच्छे से मिक्स कर लिजे इनको और इसमें मैं की चीज नहीं है जो स्पेशल हम लें हाँ बस यह अप्पे मेकर स्पेशल है मैंने नया लिया है और इसी में बहुत आराम से बन जाता है यह जो केक होता है अब क्योंकि इसमें छोटे-छोटी होल्स होते है तो इसी में केक का यह बैटर ऊपर तक डाल दिया है उपर से कि यह फटा-फट फूलने लगते हैं चार से पांच मिनट में और मैग्जिमाम साथ से आठ मिनट में यह बनके तयार हो जाते हैं कोच भीस में नहीं करना पड़ता और बहुत ही बढ़िया यह बनते है तो इस तरह से इन रेसिपीज को आप यूज कर सकते हैं लंच में डिनर में और अपने तरीके से स्नैक्स में भी तो कैसा लगा आपको आज का वीडियो जरूर बताना और पसंद आए तो लाइक करना मत भूला तो दोस्तों फिर मिलेंगे एक नए और इंप्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए ओके फ्रेंट्स थेंक यू एन बाबाई